आज मैं बनाने जा रही हूँ daliya ka halwa और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं PAYAL, आपका मेरे चैनल COOK_WITH_PAYAL में बहुत बहुत स्वागत है।
तो सबसे पहले हम एक पैन को गरम कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ghee और फिर हम उसमें डालेंगे 1 कप daliya. तो ये daliya हमने 240 ग्राम लिया है। तो इसे हम 2 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पहले भुनेंगे। उसके बाद 2 मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर इसे भुनेंगे। तो टोटल हमें 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह से भून लेना है। तो 5 मिनट हो गए हैं और ये daliya हमने अच्छी तरह से भून लिया है। अब हम गैस को ऑफ़ करके इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। तो अब हम उसी पैन में 3 कप दूध डालेंगे। तो ये दूध मैंने पहले से ही उबाल कर रखा हुआ था। तो जिस कप से हमने daliya लिया था उसी कप से हम 3 कप दूध ले लेंगे। तो दूध को आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो ये daliya की साइज़ पे डिपेंड करता है। तो ये मैंने मीडियम साइज़ की daliya ली है। तो इससे एक महीन भी आता है और इससे थोड़े बड़े साइज़ का भी daliya आता है। तो अब हम गैस को ऑन करके इसमें एक उबाल आने देंगे और जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाए, ये जो हमने daliya भून कर रखा था इसमें डाल देंगे। तो इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर तब तक चलाएंगे जब तक कि daliya अच्छी तरह से दूध को सोख न ले। तो ये देखिए, थोड़ी देर बाद ये daliya थोड़ा ड्राई होने लगा है। तो अब हम इस स्टेज पर हाफ कप चीनी डाल देंगे। तो जितना हमने daliya लिया था उसका आधा हमें चीनी डालना है। तो चीनी को आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं और इसके मेल्ट होने तक हम इसे चला लेंगे। तो ये देखिए, चीनी अच्छी तरह से इसमें मेल्ट होने लगा है। तो अब हम इसमें 1/4 टीस्पून इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए चला लेते हैं। तो ये हमारा halwa रेडी है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो अब हम तड़का पैन को गरम कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ghee और उसमें हम डालेंगे 8 से 10 काजू और इसे हम हल्का फ्राई कर लेंगे। तो काजू को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसे हलवे के ऊपर तड़का लगा देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें तड़का लगा देना है। तो थोड़ा सा काजू हमने निकाल लिया था ऊपर से डालने के लिए। तो इसमें हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और ये हमारा halwa रेडी है। तो इसे हम एक बाउल पर निकाल लेंगे।
तो ये देखिए, ऊपर से हम क्रश किया हुआ काजू डाल देंगे और थोड़ा सा kismis भी ऊपर से डाल देंगे। और ये हमारा dalia ka halwa बनकर तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें। Thank you.